तो क्लास, अब हम सीखेंगे हमारे फोर्थ सब टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है आरएनए इंटरफेरेंस या RNAi. तो बच्चों, इस टॉपिक को समझने से पहले हम यहाँ पर एक चीज़ रिवाइज करेंगे, और वो ये है कि जैसा हम पहले सीख के आए हैं, जो डीएनए है, डीएनए के ट्रांसक्रिप्शन से बनता है आरएनए, और फिर आरएनए आगे जाके प्रोटीन बनाता है किस प्रोसेस की मदद से, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसलेशन। तो हम यहाँ पर एक प्रोसेस रिवाइज कर रहे हैं जो हम पहले से सीख के आए हैं कि डीएनए से बनता है आरएनए ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस की मदद से, और फिर आरएनए से बनता है प्रोटीन ट्रांसलेशन प्रोसेस की मदद से। तो हम बोल रहे हैं कि जो आरएनए है वो एक ऐसा मैसेंजर काम करता है डीएनए और प्रोटीन के बीच में। तो क्लास, अब समझ लेते हैं कि आरएनए इंटरफेरेंस होता कैसे है। तो उसे यहाँ पर समझने के लिए यहाँ पर आपको दिखाया गया है एक डीएनए का स्ट्रैंड। तो जो आपको ये डीएनए स्ट्रैंड दिख रहा है, फॉर एग्जांपल ये प्लांट के जीनोम को रिप्रेजेंट कर सकता है या किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के जीनोम को रिप्रेजेंट कर सकता है। फिर इस डीएनए में एक प्रोसेस होता है जिसे हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन, और जैसा कि अभी हमने सीखा है ट्रांसक्रिप्शन से क्या बनता है, ट्रांसक्रिप्शन से बनता है हमारा आरएनए या आरएनए ट्रांसक्रिप्ट। अब हम बात करते हैं कि जो आरएनए ट्रांसक्रिप्ट हमारा बना है ये आपस में कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। तो इनकी जो दो स्ट्रैंड्स हैं, एक सेंस और एक एंटी सेंस स्ट्रैंड, ये आपस में कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं और ये फोल्ड हो जाते हैं जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो आप यहाँ पर स्ट्रक्चर देख पा रहे हैं ये किस तरीके से फोल्ड हो गए हैं और एक hair pin loop like structure बना रहे हैं। फिर आगे जाके इस स्ट्रक्चर में होती है प्रोसेसिंग कुछ एंजाइम्स की मदद से, और फिर ये एंजाइम्स के प्रोसेसिंग की मदद से ये बनाते हैं हमारा डबल स्ट्रैंडेड आरएनए। यानी इसका कुछ पार्ट प्रोसेस होके हट जाता है, जो hair pin loop like structure है वो हट जाता है और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए तैयार हो जाता है। तो इसमें आपको दिख रहा है एक सेंस स्ट्रैंड और एक दूसरा वाला जो आपको दिख रहा है वो है एंटी सेंस स्ट्रैंड। तो अब हम बात करते हैं कि जो एंटी सेंस स्ट्रैंड है वो बाइंड करेगा हमारे टारगेट एमआरएनए से, जिसकी हमें साइलेंसिंग करवानी है आरएनए इंटरफेरेंस की मदद से। तो हम यहाँ पर बोल रहे हैं ये है हमारा एंटी सेंस स्ट्रैंड जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए से हमें मिला है, और ये है हमारा टारगेट एमआरएनए जिसे हमें साइलेंस करवाना है। तो यहाँ पर आप क्या सोच पा रहे हैं कि ये दोनों एमआरएनए और एंटीसेंस आपस में बाइंड कैसे हो जा रहे हैं? ऐसा इसलिए हो पाया है क्योंकि ये आपस में कॉम्प्लीमेंटैरिटी शो कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे थे सेंस और एंटीसेंस कॉम्प्लीमेंट्री थे तो आपस में बाइंड हो गए थे। सेम वैसे ही यहाँ पर जो एमआरएनए है वो एंटीसेंस के साथ कॉम्प्लीमेंट्री शो करता है और इसलिए वो यहाँ पर बाइंड हो जाता है। और जैसे ही ये कंडीशन आएगी अल्टीमेटली यहाँ पर हम बात करेंगे प्रोटीन प्रोड्यूस नहीं हो पाएगा, यानी ट्रांसलेशन का प्रोसेस नहीं हो पाएगा और जो हमारा टारगेट जीन है वो साइलेंस हो जाएगा, या जो टारगेट एमआरएनए हमने लिया है वो साइलेंस हो जाएगा।
तो क्लास, अब हम आरएनए इंटरफेरेंस को एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे और वो एग्जाम्पल है एक नीमेटोड का, एक पैरासाइट का, जिसका नाम है मेलॉइडोगाइन इनकॉग्निशिया। तो ये जो नीमेटोड है, हम इसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट को रोकते हैं आरएनए इंटरफेरेंस की मदद से। और ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये जो नीमेटोड है ये हमारी टोबैको प्लांट की रूट्स को इन्फेक्ट करता है और उन्हें पूरी तरीके से बर्बाद कर देता है और इसी वजह से जो टोबैको प्लांट है उसकी प्रोडक्टिविटी या यील्ड पूरी तरीके से बर्बाद हो जाती है। तो हम आरएनए इंटरफेरेंस की मदद से इस नीमेटोड की ग्रोथ को रोकते हैं और इसके एमआरएनए को साइलेंस करते हैं। बच्चों चलते हैं और इस प्रोसेस को समझ लेते हैं कि किस तरीके से हम नीमेटोड की जीन साइलेंसिंग करते हैं। तो यहाँ पर कंसिडर कीजिए हमने एक टोबैको लीफ ली है और उसका जेनेटिक मटेरियल हमने यहाँ पे शो किया है। तो हम कह रहे हैं कि जो ये टोबैको लीफ का जीनोम है इसे हमने ट्रांसजेनिक बनाया है हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट इंसर्ट करके। बच्चों याद कीजिए आपने ट्रांसजेनिक एनिमल्स और प्लांट्स के बारे में सीखा था, जिसमें हम हमारे हिसाब से desired gene of interest insert कर देते हैं और उसे बनाते हैं ट्रांसजेनिक। तो जो हमने ये जीन ऑफ इंटरेस्ट लिया है ये कहाँ से आया है? ये जीन ऑफ इंटरेस्ट आया है हमारे नीमेटोड से। तो जो ये जीन ऑफ इंटरेस्ट है ये नीमेटोड की ग्रोथ और डेवलपमेंट को रेगुलेट करता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पूरा प्लांट जीनोम आपको दिखाया गया है। इस प्लांट जीनोम के अंदर हमने एक हमारा desired gene of interest insert करके इसे ट्रांसजेनिक बनाया है और ये डिजायर्ड डीएनए या जीन हमने नीमेटोड से लिया है। अब आगे हम वही सेम प्रोसेस करेंगे जिसमें सबसे पहले होगा इस डीएनए का ट्रांसक्रिप्शन, जिससे तैयार होगा आरएनए। यहाँ पर हमें एक बात ध्यान से जाननी है, वो बात ये है कि यहाँ पर पूरे प्लांट जीनोम का ट्रांसक्रिप्शन होगा, लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ डीएनए जो हमने नीमेटोड से लिया है उसे यहाँ पर शो कर रहे हैं। आगे फिर हम बात करें, ये वही प्रोसेस फॉलो करेगा जिससे जो सेंस और एंटी सेंस स्ट्रैंड्स हैं वो आपस में hair pin loop like structure बनाएगी। फिर इसके आगे एंजाइम्स की मदद से प्रोसेसिंग होगी और ये हेयर पिन लूप हटके बन जाएगा डबल स्ट्रैंडेड आरएनए। फिर हम बात करें इस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए का जो एंटीसेंस है वो हमारे टारगेट आरएनए से बाइंड होगा और अल्टीमेटली हम बात करें ये जो टारगेट आरएनए है ये कहाँ से आया है, ये हमने लिया है नीमेटोड से। तो ओवरऑल हमने यहाँ पे देखा कि जो एंटीसेंस है वो हमारे टारगेट आरएनए से कॉम्प्लीमेंटैरिटी शो करेगा, तो इसे जीन साइलेंसिंग करने में मदद करेगा। तो इसके बाद हमने बोला कि जब एंटीसेंस और एमआरएनए आपस में बाइंड होंगे तो उससे कोई प्रोटीन प्रोड्यूस नहीं होगा, जैसा हमने पहले सीखा है, और अगर प्रोटीन ही प्रोड्यूस नहीं होगा तो जो नीमेटोड है वो मर जाएगा। यानी जो आरएनए इंटरफेरेंस है एक बहुत ही अच्छा मेथड है सेल्यूलर डिफेंस का यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स के अंदर।
तो बच्चों चलते हैं, अभी तक जो भी स्टेप्स हमने सीखे हैं उन्हें हम यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं कि क्या-क्या स्टेप्स इन्वॉल्व थे पेस्ट रेजिस्टेंट टोबैको प्लांट बनाने में। तो सबसे पहला स्टेप ये था कि जो नीमेटोड स्पेसिफिक जीन है उसे हमने इंट्रोड्यूस किया था होस्ट प्लांट में using Agrobacterium as a vector. हमारा दूसरा स्टेप है जो डीएनए हमने इंट्रोड्यूस किया था वो इस तरीके से किया गया था कि ये दोनों सेंस और एंटीसेंस आरएनए बना पाए होस्ट सेल के अंदर। फिर हमारा थर्ड स्टेप आया था कि ये जो दोनों आरएनए थे ये कॉम्प्लीमेंट्री थे एक दूसरे से और इस वजह से इन्होंने बनाया था डबल स्ट्रैंडेड आरएनए और इससे उसे उन्होंने कर दिया था इनएक्टिव। हमारा नेक्स्ट स्टेप है the result was that the parasite could not survive. तो इस वजह से क्या हुआ कि जो पैरासाइट है वो सर्वाइव नहीं कर पा रहा था ट्रांसजेनिक होस्ट में और जो ट्रांसजेनिक प्लांट था वो प्रोटेक्ट हो गया था पैरासाइट के अटैक से। तो बच्चों अब क्वेश्चन ये आता है कि how is nematode gene introduced in tobacco plant. आखिरकार हमने नीमेटोड का जीन कैसे इंट्रोड्यूस किया हमारे टोबैको प्लांट्स में। तो इसके लिए हम बात करते हैं एक gram negative rod shape bacteria की जिसका नाम है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस। ये एक ऐसा gram negative rod shape bacteria है जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है फॉरेन जीन को इंट्रोड्यूस करने में प्लांट सेल के अंदर। Thus it is an important tool for genetic engineering. अगर हम इसकी इमेज को स्टडी करें तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस दिखाया गया है जिसमें इसका खुद का एक बैक्टीरियल क्रोमोसोम या जेनेटिक मटेरियल दिखाया गया है और दिखाया गया है इसका प्लाज्मिड जिसे डिनोट किया गया है टीआई प्लाज्मिड से। टीआई का फुल फॉर्म है ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड। इसी के साथ साथ आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक डिजायर्ड जीन ऑफ इंटरेस्ट भी इंसर्ट किया गया है जिसे हम बोल रहे हैं टी डीएनए या ट्रांसफर डीएनए। बच्चों यहाँ पर आपको एक इमेज के थ्रू समझाया गया है कि किस तरीके से जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस है उसे हम एज अ वेक्टर यूज कर रहे हैं और हमारा desired gene of interest transfer कर रहे हैं। तो यहाँ पर उसका टी आई प्लाज्मिड है और ये है हमारा टी डीएनए। और आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से प्लांट सेल में टी डीएनए इंसर्ट किया जा रहा है इस एग्रोबैक्टीरियम की मदद से। तो ओवरऑल आप देख पा रहे हैं यहाँ पर इंसर्शन किया गया है टी डीएनए का प्लांट सेल के अंदर। तो एट लास्ट हम बोल रहे हैं कि the T DNA of Agrobacterium tumefaciens is used to integrate gene of interest into the plant genome और इसी मेथड को हम एग्रोबैक्टीरियम मीडिएटेड जीन ट्रांसफर भी बोलते हैं।